जी हाँ, एक बार फिर से sidhu moosewala जी के हत्या के 556 दिन बाद जो है sidhu moosewala के पिता balkaur singh जी लॉरेंस के द्वारा हमले से बुरी तरीके से जख्मी हो गए हैं। इस वक्त उनकी हालत बहुत ज्यादा गंभीर है। आखिर क्या है खबर, किस प्रकार से sidhu moosewala के Father Balkaur Singh जी को Lawrence Bishnoi मारना चाहता है, बताएंगे इस वीडियो के अंदर, क्योंकि इस वक्त की जो खबर आई है अपने आप में रूह कपा देने वाली खबर सामने आई है। एक एक डिटेल हम आपको देने जा रहे हैं आज के latest update में। जी हाँ, इस वक्त sidhu के Father Balkaur Singh जी की वाकई गंभीर हालत चल रही है। सिर्फ इतना ही नहीं, जहां sidhu के फादर की गंभीर हालत है तो वहीं sidhu की माता charan kaur जी की भी तबीयत ठीक नहीं रहती। ये बात तो आप भली भांति जानते हैं दोस्तों कि कुछ महीने पहले sidhu moosewala के Father Balkaur Singh जी पीजीआई में एडमिट हुए थे। हार्ट की वजह से उनका हार्ट अटैक आया था उनको और उसकी वजह से उन्हें एडमिट होना पड़ा था। उसके बाद दूसरी बार फिर उन्हें एडमिट होना पड़ा जब उन्हें ऑपरेशन के लिए बोला गया था, लेकिन उन्होंने ये करवाने से मना कर दिया था। उन्होंने साफ तौर पे कहा कि मुझे पहले अपने बेटे को जस्टिस दिलाना है, उसके बाद मैं ऑपरेशन करवाऊंगा। फिलहाल मैं दवाई लेकर काम चलवाऊंगा, अभी ऑपरेशन करवा लूंगा तो मुझे रेस्ट करना पड़ेगा, जो कि मैं नहीं चाहता हूं। आपको बता दें sidhu moosewala जी के पिता को जो है डॉक्टर्स ने साफ तौर पे सख्त हिदायत दी है कि वो ट्रैवल नहीं कर सकते हैं, वो ज्यादा स्ट्रेस नहीं ले सकते हैं। अगर ऐसा कुछ करते हैं वो तो उन पर जान का खतरा भी मंडरा रहा है और जान भी जा सकती है उनकी। उन्हें ज्यादा टेंशन लेना अलाउड नहीं है। हार्ट पेशेंट वालों के साथ और क्या-क्या होता है या भली भांति जानते हैं। इस वक्त sidhu के फादर जो है हार्ट पेशेंट है और माता charan kaur जी की भी जो है तबीयत ठीक नहीं रहती है। हाल ही में sidhu की माता charan kaur जी को भी पीजीआई में एडमिट करवाया गया था और उनका इलाज करवाया था। Lawrence Bishnoi इन सभी चीजों को मानने से इनकार कर रहा है। वो बार-बार sidhu के पेरेंट्स को जो है टेंशन पर टेंशन दिया जा रहा है। कभी फोन के जरिए उसकी तरफ से धमकी आते हैं तो कभी ईमेल्स के जरिए। इन सभी चीजों को लेकर sidhu के फादर कई बार स्पीच भी दे चुके हैं कि हमें ना सिर्फ लॉरेंस परेशान कर रहा है बल्कि उसके शूटर्स जो बाहर गुंडे घूम रहे हैं, पापी घूम रहे हैं, वो भी उन्हें परेशान कर रहे हैं तरह-तरह की चीजें करके, जिससे वो बुरी तरीके से जख्मी हो चुके हैं अंदर से। साथ ही sidhu की माता भी परेशान रहती है कि आखिरकार उनके बेटे sidhu को कब जस्टिस मिलेगा, क्योंकि 556 दिन हो गए अब तक जस्टिस नहीं मिला है। पंजाब सरकार भी मिली हुई है Lawrence Bishnoi से, ये हम नहीं कह रहे बल्कि sidhu के Father Balkaur Singh जी का साफ तौर पे अपने लेटेस्ट बयान में कहना है। इतने जख्म दे दिए हैं Lawrence Bishnoi ने sidhu के पेरेंट्स को, कहना ही क्या, यहाँ तक कि ये भी धमकी दे डाला कि अगर तुम चुप नहीं होगे और केस वापस नहीं लोगे तो फिर तुम्हारा हाल तुम्हारे बेटे से भी भयानक होने वाला है। अब इस तरह की बातें जो है आए दिन sidhu के पेरेंट्स को सुननी पड़ती है। इतनी बातें, इतनी सारी चीजों का सामना करने के बाद भी sidhu के पेरेंट्स जो है डटकर खड़े हैं बीमारी के हालत में भी और इस वक्त अपने बेटे के जस्टिस के लिए लड़ रहे हैं। वहीं आपको बता दें मास्टरमाइंड Lawrence Bishnoi के 10 शूटर्स जो हैं पकड़े गए हैं फिरौती के मामले में और उनसे पूछताछ भी जारी है। लेकिन सवाल ये उठता है कि sidhu moosewala जी के हत्याकांड में 556 दिन हो गए हैं, अब तक उन्हें जस्टिस नहीं मिला है। इसे लेकर आपकी क्या राय है? क्या आपको भी लगता है कि पुलिस अधिकारी जो कुछ हैं वो sidhu moosewala जी के हत्यारे Lawrence Bishnoi से मिले हुए हैं? जिस प्रकार से sidhu के फादर लगातार ये बात कह रहे हैं, क्या है आपकी राय इस बारे में जस्टिस ना मिलने को लेकर?